नमश्कार मैं हूँ त्रिश्ला यादो स्वागत है आपका प्राइम टीवी के खासे कारिकरंब जुबानी वार पलट वार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्राखंड की उधम सिंग नगर और नैनी ताल के मद्दाताओं को विजय संकल्प सभा में माध्यम से संबोधित कैस दोरान उन्होंने विपक्ष पर जम कर तंज कसा प्येम मोदी ने सभा को संबोधित करते वे कहा कि इस अमरित काल मे उत्राखंड और देश को नई उचाई पर ले जाने का उसर मिला है इसलिए इस बार ये चुनाब बहुत ही महतुपूर है उत्राखंड की धर्ती से मेरा एक विश्यस नाता रहा है आप लोगों से मेरा विश्यस नाता रहा है और आज नहीं मैं गुजरात का मुख्यमंत्री था तब भी गुजरात के मुख्यमंत्री के पहले संगठन का काम करता था तब भी और उसके पहले भी मेरी एक जिंदगी थी, मैं आपके बीच में रहा हूँ, आप मुझे अच्छी तरह जानते हैं, मैं आपको जानता हूँ, आपके दुखदर को जानता हूँ, अपने सपनों को जानता हूँ, और जब आपका कोई यहां बैठा है, तो आपके लिए जीएंगा के नहीं जीएगा, आपके लिए काम करेगा और नहीं करेगा लेकिन बीच में रोडे अटकाने वाले लोग बैठ गए तो मैं कितना ही चाहूं कितना ही करना हो मैं कर पाऊंगा क्या गलती मत करना मेरे भाईयों बहनों उत्रा खंड के युवाओं के लिए उत्रा खंड के उजवल भविश के लिए उत्रा खंड क गाउं गरिब के लिए किसी भी हालत में गल्ती नहीं करना बाई और बहनों जब दिल्ली में इनकी सरकार थी कॉंग्रेस के नेता यूपीए के नेता दिल्ली सरकार में वैठे थे और आपी के उत्रा खंड के एक नेता उच जमाने पर तो बड़े रसुकदार नेता यहां मंत्री थे 2000 से 2014 के दोरान उत्रा खंड में सडके बनाने के लिए याद रखिए आपके साथ क्या हुआ है और उसी के तराजु पे तोलिये जब उनकी सरकार थी और आपके उत्रा खंड के यह गिनेता उस सरकार में यह मंत्री बैठे थे परिवार की सेवा में लगे थे उस समय सडके बनाने के लिए इनोंने केवल केवल 2800 करोड रुपिय दिये याने मुसीवत से 3500 करोड दो हजार चौदा में आपने हमें आशिरवात दिया उन्होंने साथ साल में क्या किया था वो मैंने बताया हमने इन साथ सालों में उत्रा खंड में सडकों और हाइवेज के लिए करीब करीब 33000 करोड से भी जादा रुपिय दिये हैं पहाड में रहने वाले लोगों के लिए रेल एक बहुत बड़ी घटना होती है रेल देखना भी उनके नसीब नहीं होता है उसकी सामें हम रिजी के स्कनप्रायग रेल वेलाइन के साथ उन्होंने क्या किया था यह हम भूल नहीं सकते हैं अगर उत्तराखन को वो समझते, उत्तराखन की भावनाओं को समझते, उत्तराखन की लोगों की जिन्दगी समझते, तो ऐसी पाँप ऐसी गलती नहीं करते हैं, मैं इसलिए अच्छा कर पा रहा हूं, क्यों मैं आपने बीच थे हूँ। गोश्रा पत्र जारी किया गया, बीज़पी ने अपने गोश्रा पत्र को लोग कल्यार संकल पत्र नाम दिया, वहीं इस मौके पर ग्रह मंत्रिय आमिठ्षा ने लोगों को सम्भोधित किया और सरकार के कामों के बारे में जानकारी देने के साथ व्पक्च पर जम कर हमला बो ने किसानों के लिए हर साल 6,000 रूपया हर किसान के बैंक एकाउंट में भेजने का काम किया है और इससे छोटे और मजले किसानों को रुनमुक्त होने का एक फाइदा मिला है योगी जी ने आने के बाद तुरंत ही दो ही मैने में लगबग 86,000 लगू एवं सिमान किसानों का करजा जो 36,000 करोड से ज्यादा जिसकी लागताई उसको माप करने का काम किया है और लगबग 4.72,000 करोड रुपय करोन किसानों को उपलब्द कराने का काम किया है लंबीद सिंचाई की 17 की 17 परियोदना है इसमें से कुछ परियोदना है तो मेरे जन्मक्य की पहली मेरे जन्म के पहली की परियोधना जो लंबी थी जिसको योगी आदित्यनाद के नेतुत में सत्रा की सत्रा योधनाओं को हमने पूरा किया है और मोदी जी के उत्रपदेश के विजन के अनुरूप केन बित्वा की नई योधना की भी हमने शुरूआट की आर्थीक विकास हो, इंफ्रास्ट्रक्चर के काम हो, सुशासन देना हो, सलामति देना हो, घरीब कल्यान के काम हो या सिक्षा का छेत्र हो हग सेत्र के अंदर हमने हमारे संकल्पों को पूरा किया है और हम आगे पर भी इसी क्यास को बरकरार करने चाहेंगे पांट साल पहले उत्तरपदेश एक दंगा युक्त पदेश माना जाता था उत्तरप्रदेश के अंदर विशेश कर पस्षिमी उत्तरप्रदेश में और अवद छेत्र में माता और बेहनों की सलामती नहीं थी हमने कहा था कि आप हमें सासन करने का मौका दिजे हम माफिया मुक्त उत्तरप्रदेश बनाएंगे उत्तरप्रदेश को अपराज से मुक्त बनाएंगे आज मैं आपको कहना चाहता हूँ कि 5 साल की सरकार चलने के बाद आज उत्तर प्रदेश में मापिया पलायन कर गए है और उत्तर प्रदेश में कानून का राज प्रस्ता भी धुआ है डकेती के मामलों में 57 प्रतिसत की कमी लूट में 70 प्रतिसत की हत्या में 30 प्रतिसत की अपरण में 52 प्रतिसत की दहेज के मृत्यू में 8 प्रतिसत की और बलातकार के मामलों में 42 प्रतिसत की कमी दर्जगी है जो 70 साल की इत्यास में सभी के सभी मद के अंदर रेकोर्ड तोडन वाली कमी है मैं इसके लिए योगी आदित्यनाद जीस को रदाई से साथुवाद देना चाहता हूं कि भारती जन्ता पार्टी के पांच साल के साचन में उस्तरप्रदेश एकडम सुरक्सित राजिये बनाए तो वहीं अमित शाह के लावर कारिक्रम में योगी आदित्यनाद भी मौजूद रहें जिन्होंने बीते पांच सालों में किये के कामों के बारे में जानकारी दी और वपक्चु पर जुवानी हमला बोला उत्तरप्रदेश कर्फियू से मुक्त होगा हर बेटी सुरक्सित होगी आज पांच वर्ष जब इस सरकार की बीत रहे हैं हम कह सकते हैं उत्तरप्रदेश में कानून का राज है हर बेटी हर बहन और हर माता अपने आपको सुरक्सित मेसूस कर सकती है 2012 से 2017 के बीद उत्तर प्रदेश में 700 से जिक दंगे हुए सेकड़ों लोग मारे गए महिनों महिनों तक उत्तर प्रदेश में कर्फ्यू रहता था ब्यापारी पलाइन करता था बेटियां स्कूल नहीं जा पाती थी आज पांच वर्स के बाद दंगे उत्तर प्रदेश में के अंदर समापतो है उत्तर प्रदेश में आज कर्फ्यू नहीं बलकि धूम धड़ाके के साथ कावड यात्राएं निकलती है पर वो और तेवार सांतिकूर्ण सुहार्दकूर्ण तरीके से उत्तर प्रदेश के अंदर संपन होते हैं हर बेटी इस्कूल जाती है बेकोप इस्कूल जाती है और हर वहन हर माता को अपने रोज मर्णा के कार्णियों से बाहर किसी उत्तर खंड के उधम सिंग नगर और नैनी ताल में भाश्पा ने विजय संकल्प सभा का आयोजन किया जहां पीम नरेंद्र मोदी ने वर्च्वली लोगों को संबोधित किया हुए दूसरे और उत्रखंड के सीम पुसकर सिंग धामी ने भी कारिक्रा में मौजूद रहे जहां उन्होंने भी जनता को संबोधित किया एक एक बोट आपका 14 फरवरी को उन पर गहरी चोट करने वाला है मैं आप से निवेदन करने के लिए आया हूँ कि हमारे एक एक बोट की कीमत इनके इस अफरात की सजा देने के लिए है इनके इन पाप की सजा देने के लिए है भाईयो बहनो दूसरी तरफ हमारे देश के प्रधान मंत्री जी के नित्तों तुमें सारी वैक्सीन है मुप्त में लगाने का काम हुआ है फिरी में वैक्सीन लगाए गई पहली डोज लगाए गई दूसरी डोज लगाए गई और तीसरी बूस्टर डोज भी अब मुप्त में लगाने का काम हो रहा है भाई यो बेहनों लगातार देश के अंदर काम चल रहा है दूसरी तरफ इस महामारी से जूसते हुए हमारे बहुत सारे भाई बेहन है, बहुत सारा हमारा बर्ग है जिनके घरों में दो टैम का भोजन बनाने के लिए अन्न भी नहीं था ऐसे लोगों की चिंता करने का काम ऐसे लोगों को भी मुप्त का रासन देने का काम पांच किलो परती उनिट के हिसाब से हर किसी के घर में भोजन पहुँचे हर किसी को खाने को मिले कोई बिना अन्न के न रहे, कोई भूके पेट न सोय, मानी प्रधान मंत्री जी ने गरीब कल्याड अन्न योजना चलाई भाई हो बेनो, और गरीब कल्याड अन्न योजना के माध्यम से, पांच किलो परती उनिट के हिसाब से, सभी को रासन देने का काम हुआ, उत्रागंट क के काड़ धारक हैं उनके लिए हमने भ्योस्ता किये वाईयों बेनों आज मोदी जी के नित्वत्तों में उत्राखंड का चाहूमु की विकास हो रहा है आज देश का चाहूमु की विकास हो रहा है उत्राखंड की धरती जहां बाबा केदार की धरती है बाबा बद्रिनात की बाबा केदार में 400 करोल उपे का पुना निर्माण का कारी अभी वहां पूरा हो चुका है बदरीनाथ में 400 करोल की योजना वहां की स्विक्रित हो गई है उसके टेंडर भी लग गए है समाजवादी पार्टी की मुख्या अखिलेश यादों ने मंगलवार को लखनों में उत्तरप्रदेश के लिए पार्टी की घोश्रा पत्र जारी किया पार्टी ने अपने घोश्रा पत्र में समाजवादी पार्टी वचन पत्र नाम दिया साथ ही लिखा है 22 में 22 वचन घोश स्टेडियम भी बने थे और अगर रनिंग ट्रेक्स भी बनाने पड़ेंगे या जिला इस तर पे या बलाक इस तर पे तैसीर इस तर पे या कहीं ग्राम सवा में जहां जमीन उपलत होगी वहां running track अच्छे भी अच्छे बनाए जा सकते हैं जिसमें लागत कम लगेगी तो जहां पर जगे उपलत करा देंगे गाओं के लोग वहां पर running track सरकार की तब से बनाने का फैस्दा लिया जाएगा भारती जनता पार्टी से बड़ा जूट को नहीं बोल सकता है छोटा नेता है चोटा जूट बोलता है बड़ा नेता है बड़ा जूट बोलता है सबसे बड़ा नेता तो अब तो वारती जूट बोलता है ये जो कह रहे हैं ATS का Center इनसे पूछी है भारती जनता पार्टी लोगों से कि जब बजट सप्लिमेंटी बजट सब पास हो गया बजट में क्या बजट रखा था आपने और फिर क्या बजट था आपका एक इन्होंने का मा शाकुम्बरी देवी के लिए नाम से हम सक्ती पीट के एक उनिवस्टी बनाएंगे क्या बजट सा उनिवेस्टी में? क्या बजट दिया? ATS Center के जो Commander Center बना जाते हैं क्या बजट दिया आपने? इनिवेस्टी मास्टो कमड़ी बना रहे हैं आप क्या बजट दिया उसमें? जब बजट ही नहीं दिया और सबसे बड़ी बात आपको बता दें दिल्ली का अभी बजट पास हुआ है क्या जो राशन फ्री बटरा उसके लिए बजट रखा है क्या? बारजिंदा पाटी ने इसका मतलब यह है कि गरीबों को केवल बोट लेने के लिए राशन दिया जा रहा है आप दिल्ली का बजट देखिए क्या बजट जीरो है के नहीं है उसमें? राशन बाटने के नहीं बजट इसलिए है इसलिए उनकी बातों में मताओ आप भी उत्रप्रदेश में विधान सबाद शुनाओ को लेकर सियासी गर्माहट पूरे शबाब पर है वही समाजवादी पार्टी के प्रमुग अखिलेश यादों के समर्थन के लिए पश्विम बंगाल की मुख्यमंतरी ममताव एनरजी भी यूपी में है अखिलेश और ममता ने आसाजा प्रेस कॉन्फरेंस भी किया इस दोरान ममता ने जम कर योगी सरकार पर निसाना साधा ममता ने खा हाथ रस की घटना उन्नाओ की घटना और कोविट के दोरान गंगा में फेके गैशाओ के लिए जिम्मेदार लोगों को इतिहास कभी माफ नहीं करेगा योगी जी जब यह हो रहा था तब आप कहां थे योगी जी को उत्तरप्रदेश की जनता से माफी मांगनी जाहिए और तुनाओं में आप एक काट्टा होकर आप समाजबादी पार्टी को जिताए और बीजेपी को हराइए ए बात कहने के लिए मैं लकनों में आई हुए है फिर तीन तारिक को हम बरा नोशिबे भी आएंगे कि मैं यूपि में कॉंटेश्ट नहीं कर रहा है इसके लिए नहीं कर रहा है कि आज बड़ा रलाए है देस्ट को अगर बजयेपी से बचाना है तो हमारा जो भाई इदर में लड़ाई करता है अँकलेस्व जादों उसको सपोट करना पुरा पूरी पुरा तारा एह हमारा होग बनते हैं मैंने सुना है आज हमारा पोग्राम है इसी के लिए बीजेपी का आज मैनिफेस्टों निकालना है और मैनिफेस्टों ना मानिफेस्टों मेरे को पता नहीं है किया क्यूंने ये एकना लिन मे पहले कर ना है उसका बात बोलना है कि आपको भी रहना पते हैं कि इतना साल आप दिल्ली मे में पहाहर में हाट अप यूप में पहाड में हैं तच्छमताम में रहके अब गोली चलाते हो बरबादी करते हो मा बहिन को क्या हुआ है हम को बोलने का जुरूरत में यह इतिहाज बताएंगे पहले तो माफी मांगो उसका बाद भोड मांगो हात्रस में क्या हुआ था इतिहाज कभी नहीं छमा करेंगे पहले मापी मांगो उन्नाओं में क्या हुआ था मापी मांगो इनर ची लेकर कितना लोग मणा था मापी मांगो तो वहीं दल्ली के CMO रामादी पार्टी की अध्यक्ष अर्विंदिर केजडिवाल रविवार को हरिद्वार दौरे का तीसरा दिन है वहीं आज एक प्रेस कॉंफरेंस के दोरांद अरविंद केज जिवाल ने विपाक्ष पर जमकर हमला बोला उन्होंने कहा कि इस बार आप पार्टी को एक मौका मिलेगा वह उत्राखंड का नौनर मार कर भाजपा कॉंग्रेस के वोटरों और सपोर्टरों को सोच बदल देग क्या कॉंग्रेस ने उत्राखंड के लिए कुछ किया क्या कॉंग्रेस ने आपके परिवार के लिए कुछ किया क्या कॉंग्रेस ने आपके बच्चों की शिक्षा के लिए कुछ किया क्या कॉंग्रेस ने आपके घर के बच्चों को नौकरी दी क्या कॉंग्रेस ने आपके इलाके में स्वास्त सुविधाय इंतिजाम किया। अगर नहीं किया तो Congress को वोट देने से क्या फाइदा। फिर भी मैं आपको यह नहीं कह रहा कि आप Congress छोड़के आँम अदमी पार्टी में आओ। आम अदमी पार्टी एक नई पार्टी है आपने 10 साल कॉंग्रेस को दिये और 5 साल भी दे दोगे तो कोई फाइदा नहीं है कॉंग्रेस ने और बीजेपी ने दोनों ने मिलके 21 साल में 72 हजार करोड रुपए का करजा चड़ा दिया उतरा खंड के उपर इसकी जवाब दे ही और इतनी सारी सो विधाएं देंगे हम दिल्ली में करके दिखाया है हमने हम कर सकते हैं हमारे इस कारिकरम में इतना ही देश-दुनिया की और खबरों के लिए देखते रही है प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार